स्वागत है आपका इस वीडियो लेक्चर में। इसमें हम करने वाले हैं जो 2023 में हमारे हाल ही में pa sa का एग्ज़ाम हुआ है, उसमें जितने भी सर्कल के क्वेश्चन पेपर्स थे, जो जो क्वेश्चन पेपर हमारे पास अवेलेबल था, उन सभी क्वेश्चन पेपर्स के जो gk के क्वेश्चन हैं वो इस वीडियो में हम करने वाले हैं। तो सबसे पहला प्रश्न है हमारे पास, the southern most part of India that is Kanyakumari is dash. Bharat का सबसे दक्षिण का भाग अर्थात कन्याकुमारी है। यहाँ पे बताना है हमें, स्टेटमेंट्स दी गई हैं कुछ है कौन सी ठीक है। पहली हमारे पास भूमध्य रेखा के उत्तर में है, मकर राशि के दक्षिण में है, कर्क रेखा के उत्तर में है, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ये जो ऑप्शन नंबर ए है इसका राइट आंसर आ जाएगा, भूमध्य रेखा के उत्तर में है, north of the equator, option number A इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारे पास, in India the Yarlung Zangbo river is known as. Bharat में यारलुंग जांगबो नदी को किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन है सिंधु, गंगा, महानदी या फिर ब्रह्मपुत्र। तो ब्रह्मपुत्र नदी को जो है भारत में यारलुंग जांगबो के नाम से भी जाना जाता है, एक राज्य में जाना जाता है, उसके बिहाफ के ऊपर इसको यारलुंग जांगबो बोला जाता है। तो ब्रह्मपुत्र नदी इसका राइट आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। अगला प्रश्न है हमारे पास, the member of Rajya Sabha are elected by. Rajya Sabha के सदस्य किसके द्वारा चुने जाते हैं? ऑप्शन है लोकसभा लोगों के द्वारा, विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों द्वारा या फिर विधान परिषद के सभी सदस्यों द्वारा। तो जो आपके विधानसभा के निर्वाचित सदस्य होते हैं उनके द्वारा राज्यसभा के सदस्यों को मनोनीत किया जाता है, उनके द्वारा चुना जाता है। Elected members of legislative assembly इसका राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है हमारे पास, the minimum age to qualify for election of Lok Sabha is. Lok Sabha के चुनाव के लिए अर्हता प्राप्त करने के लिए न्यूनतम आयु डैश है। ऑप्शन है 25 साल, 21 साल, 27 या फिर 35 साल। तो 25 वर्ष कम से कम आपकी आयु होनी चाहिए अगर आप लोकसभा का इलेक्शन जो है वो लड़ना चाहते हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास, the ratio of width of Indian national flag to its length is. भारतीय राष्ट्रीय ध्वज की चौड़ाई का उसकी लंबाई से अनुपात क्या है? ऑप्शन है तीन अनुपात पाँच, दो अनुपात पाँच, तीन अनुपात चार या फिर चार अनुपात तीन। तो यहाँ पर देखिए चौड़ाई और लंबाई का अनुपात पूछा गया है तो दो अनुपात तीन आएगा और लंबाई चौड़ाई पूछा होगा तो तीन अनुपात दो आएगा, आपको ध्यान में रखना है। तो यहाँ पे इसका option number B right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास Mohiniyattam dance developed originally from which state. Mohiniyattam नृत्य मूल रूप से किस राज्य में विकसित हुआ? ऑप्शन है कर्नाटका, केरला, आंध्र प्रदेश या फिर असम। तो ये केरल का नृत्य है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मोहिनीअट्टम केरला से है। तो नेक्स्ट है हमारे पास, postage stamps were start in India during the time of which governor general of the British government. Bharat में डाक टिकटों की शुरुआत ब्रिटिश सरकार के किस गवर्नर जनरल के समय में हुई थी? ऑप्शन है Lord William Bentinck, Lord Canning, Lord Dalhousie या फिर लॉर्ड ऑकलैंड। तो लॉर्ड डलहौजी के समय में हुई थी, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है हमारे पास Swaraj is my birth right and I will have it, who said this. Swaraj मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा, किसने कहा था? ऑप्शन है हमारे पास सुभाष चंद्र बोस, बाल गंगाधर तिलक, Mahatma Gandhi या फिर मोतीलाल नेहरू। तो ये बाल गंगाधर तिलक जी ने कहा था। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा कि आज़ादी मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा। नेक्स्ट हमारे पास according to the Indian constitution who is the supreme commander of the three armies of the country. भारतीय संविधान के अनुसार देश की तीनों सेनाओं का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? ऑप्शन है सेना अध्यक्ष, chief, chief of defence staff या फिर राष्ट्रपति या फिर रक्षा मंत्री। तो जो भारत के राष्ट्रपति होते हैं वो तीनों सेनाओं के सेनापति के रूप में जाने जाते हैं। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, the president. Next है हमारे पास what is the name of the present chief justice of the Supreme Court of India. Bharat के सर्वोच्च न्यायालय के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो वो है आपके justice Dhananjay Y Chandrachud. Option number D इसका राइट आंसर आ जाएगा। अगला प्रश्न है हमारे पास the concept of fundamental right in the constitution of India has been taken from the constitution of which country. Bharat के संविधान के मौलिक अधिकारों की अवधारणा किस देश के संविधान से ली गई है? ऑप्शंस है अमेरिका, यूके, आयरलैंड या फिर कनाडा। तो ये यूएसए से ली गई है, अमेरिका से ली गई है, जो भारत के मौलिक अधिकार हैं उनकी अवधारणा। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास why why is Vande Bharat in news. Vande Bharat खबरों में क्यों है? तो हाल ही में अगर आपने देखा होगा वंदे भारत पर काफ़ी ज़्यादा चर्चाएं चल रही हैं, तो ये क्या है हम, हमें यहाँ पे बताना है। तो ऑप्शन है हमारे पास भारत के राष्ट्रीय गीत होने के नाते, भारत का राष्ट्रीय गान होने के नाते, भारत की सबसे तेज़ ट्रेन होने के नाते या फिर उपरोक्त सभी। तो भारत की सबसे तेज़ चलने वाली ट्रेन है वंदे भारत, जिसका उद्घाटन प्रधानमंत्री के द्वारा किया जा रहा है जगह जगह पर जाकर। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, being the fastest train of India. Next हमारे पास where is Sariska bird sanctuary located. Sariska पक्षी अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन है हमारे पास उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ या फिर राजस्थान। तो सरिस्का अभ्यारण्य राजस्थान में है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास, यहाँ पे कुछ दिया हुआ है हमारे पास, कुछ एक स्टेटमेंट्स लाइंस दी हुई हैं, हमें इनको मैच करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका क्या दिया हुआ है, खाद्य उत्पादन में वृद्धि, ठीक है, दुग्ध उत्पादन, उर्वरक उत्पादन, मछली उत्पादन, और सामने क्रांति लिखी हुई है, नीली क्रांति, भूरी क्रांति, श्वेत क्रांति या और फिर हरित क्रांति। तो हमें इनका मिलान करना है और नीचे आपके पास दिया हुआ है स्टेट आंसर दिए हुए हैं और टिक करना है इसको, ठीक है।
तो सबसे पहले देखो खाद्य उत्पादन में वृद्धि, ये आ जाएगा आपका हरित क्रांति से संबंधित है। दुग्ध उत्पादन जो है श्वेत क्रांति से संबंधित है, पर जो आपका उर्वरक उत्पादन है वो आपका भूरी क्रांति से संबंधित है और मछली उत्पादन नीली क्रांति से संबंधित है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ए जो है मैच कर रहा है फोर से, तो ये वाली दो स्टेटमेंट में ए फोर से मैच कर रहा है। उसके बाद दुग्ध उत्पादन श्वेत क्रांति, बी जो है वो थ्री से कनेक्ट हो रहा है, तो ऑप्शन नंबर बी में ऐसा हो रहा है, आप देख सकते हो। उसके बाद जो सी है वो टू से कर रहा है, उर्वरक उत्पादन भूरी क्रांति, और उसके बाद मछली उत्पादन नीली क्रांति। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर आ जाएगा। तो आपको ध्यान से देख लेना है, ऐसे वाले क्वेश्चन बड़े आसान होते हैं लेकिन आप कंफ्यूज हो जाते हैं और गलत कर देते हैं, तो ध्यान से पढ़ लेनी है स्टेटमेंट्स और उसके बाद ही मिलान करना है। नेक्स्ट है हमारे पास कलहन रोड्स। कलहन किसके द्वारा लिखा गया है? ऑप्शंस दिए हुए हैं आपके पास, पढ़ लेना है और इसका राइट आंसर जो है वो हो जाएगा आपका राज तरंगिनी, इनके द्वारा लिखा गया है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास उथिरामेरू शिलालेख का संबंध किससे है? ऑप्शंस आपके पास दिए हुए हैं, पढ़ लेना है। तो ये चोल साम्राज्य से संबंधित था, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास where is ICF located? ICF कहाँ पर स्थित है? ऑप्शंस है हमारे पास बेंगलोर, चेन्नई, हैदराबाद या फिर मुंबई। तो जो आईसीएफ है वो आपका चेन्नई में है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास the Indian state which has the longest coast line is Bharat की सबसे लंबी तट रेखा वाला राज्य कौन सा है? ऑप्शंस है तमिलनाडु, केरल, आंध्र प्रदेश या फिर गुजरात। तो जो भारत में सबसे लंबी तट रेखा वाला राज्य है वो गुजरात है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास who was the chief guest of seventy fourth Republic Day celebration of India? Bharat के चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस समारोह के मुख्य अतिथि कौन थे? ऑप्शंस हैं यूएस के राष्ट्रपति, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री, मिस्र के राष्ट्रपति या फिर श्रीलंका के राष्ट्रपति। तो जो आपका चौहत्तरवां गणतंत्र दिवस समारोह हुआ था उसके मुख्य अतिथि मिस्र के राष्ट्रपति थे, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास who allots symbol to political parties? राजनीतिक दलों को चुनाव चिन्ह कौन आवंटित करता है? चुनाव चिन्ह बोले तो जैसे आपका बीजेपी का है कमल, ठीक है, और कांग्रेस का हाथ है और आम आदमी पार्टी का जैसे झाड़ू है, तो ये वाले जो सिंबल्स होते हैं, साइंस होते हैं, चुनाव चिन्ह होते हैं, कौन इनको जारी करता है? तो हमें बताना है। ऑप्शन है हमारे पास भारत के राष्ट्रपति, सांसद, भारत निर्वाचन आयोग या फिर भारत के प्रधानमंत्री। तो जो आपका भारत का निर्वाचन आयोग है वो आपका सिंबल अलॉट करता है पॉलिटिकल पार्टीज को। The election commission of India इसका राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट हमारे पास which one of the following is not one of the three organs of government? निम्न में से कौन सा सरकार के तीन अंगों में से एक नहीं है? ऑप्शन है आपका विधायिका, कार्यकारिणी, नौकरशाही या फिर न्यायतंत्र। तो नौकरशाही नहीं है इसका पार्ट, बाकी आपका विधायपाल विधायक पालिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका होता है, तो वो थ्री ऑर्गन्स होते हैं और ये नौकरशाही नहीं आएगा इसका आंसर, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट है हमारे पास उत, Utkal plain is found in dash state. Utkal मैदान किस राज्य में पाए जाते हैं? ऑप्शन है आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, ओडिशा या फिर तमिलनाडु। तो ये आपके ओडिशा में स्थित है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास which of the following hill station is referred to as the queen of Satpura. निम्न में से किस हिल स्टेशन को सत, सतपुरा की रानी कहा जाता है? ऑप्शन है अमरकंटक, पंचमढ़ी, युसम युसमर्ग या फिर पालमपुर। तो जो आपका पंचमढ़ी है इसको बोला जाता है सतपुरा की रानी। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, द्विसदनीय विधायिका क्या है? ऑप्शंस हैं एकल सदन सभा, एक गुप्त विधानमंडल, एक विधानमंडल जिसमें एक निचला और एक उच्च सदन होता है, या फिर सरकार की एक संसदीय प्रणाली है। तो द्विसदनीय विधायिका उसको बोला जाता है जिस विधानमंडल में एक निचला और एक उच्च सदन होता है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास what is the maximum age required to become a member of Rajya Sabha. Rajya Sabha का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? देखो अगर आपको राज्यसभा का सदस्य बनना है तो कितनी आयु होनी चाहिए कम से कम आपकी? तो ऑप्शन है 21 वर्ष, 25 वर्ष, 30 वर्ष या फिर 32 वर्ष। तो आपकी 30 साल की आयु होनी चाहिए अगर आपको राज्यसभा का सदस्य बनना है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर आ जाएगा। अगला प्रश्न है हमारे पास, द्विसदनीय विधायिका क्या है? ऑप्शंस है एकल सदन सभा, एक गुप्त विधानमंडल, एक विधानमंडल जिसमें एक निचला और एक उच्च सदन होता है, या फिर सरकार की एक संसदीय प्रणाली है। तो जो आपका द्विसदनीय विधायिका है उसको बोला जाता है जिसमें एक विधानमंडल के अंदर एक निचला और एक उच्च सदन होता है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर आ जाएगा, उसको बोला जाता है द्विसदनीय विधायिका। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न है हमारे पास, what is the maximum age required to become a member of Rajya Sabha. Rajya Sabha का सदस्य बनने के लिए न्यूनतम कितनी वर्ष की आयु आपकी होनी चाहिए? अगर आपको बनना है तो कितनी आयु आपकी कम से कम होनी चाहिए? तो ऑप्शन है 21 वर्ष, 25 वर्ष, 30 वर्ष या फिर 32 वर्ष। तो कम से कम आपकी आयु 30 वर्ष की होनी चाहिए अगर आपको राज्यसभा का सदस्य बनना है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास, सिनोवैक, कोवैक्सीन, कोविशील्ड किसके नाम है? तो एक कोविड के टीके के नाम है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर आ जाएगा, कोविड वैक्सीन। नेक्स्ट है हमारे पास, हॉर्नबिल त्योहार निम्न में से किस राज्य के अंदर मनाया जाता है? तो ऑप्शंस हैं हमारे पास मणिपुर, नागालैंड, मेघालय या फिर मिजोरम। तो ये नागालैंड का एक त्यौहार है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास, The oath of office to the President of India is administrated by which of the following. Bharat के राष्ट्रपति को पद की शपथ निम्न में से किसके द्वारा दिलाई जाती है? ऑप्शंस है हमारे पास भारत के उपराष्ट्रपति द्वारा, भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त के द्वारा, भारत के मुख्य न्यायाधीश के द्वारा या फिर भारत के महान्याय न्यायवादी के द्वारा। तो जो आपका भारत का राष्ट्रपति होता है उसको शपथ जो है भारत के मुख्य न्यायाधीश के द्वारा दिलाई जाती है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के द्वारा दिलाई जाती है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास which country will host the fifteenth B R I C S summit in August 2023। अगस्त 2023 में पंद्रहवें जो आपका बी आर आई सी एस है शिखर सम्मेलन की मेज़बानी कौन सा देश कर रहा है? ऑप्शन है हमारे पास ब्राज़ील, स्पेन, भारत या फिर दक्षिण अफ्रीका। तो इसकी अगुवाई जो है वो दक्षिण अफ्रीका के द्वारा की जा रही है, साउथ अफ्रीका इसका राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है हमारे पास World Cancer Day is celebrated on, विश्व कैंसर दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन है हमारे पास 28 जनवरी, 4 फरवरी, 13 मार्च या फिर 19 अप्रैल। तो ये जो आपका विश्व कैंसर दिवस है वो 4 फरवरी को मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास सारंग चीता ध्रुव किसके नाम है? ऑप्शन है हमारे पास ग्रेट बियर नक्षत्रों के तारे हैं, ये संगीत वाद्य यंत्र है, हेलीकॉप्टर्स है या फिर डीआरडीओ द्वारा विकसित मिसाइलें हैं। तो ये हेलीकॉप्टर्स हैं आपके सारंग, चीता और ध्रुव। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर आ जाएगा। अगला प्रश्न है हमारे पास, निम्न में से किसे भारत का पारिस्थितिक हॉटस्पॉट कहा जाता है? Which of the following is called the ecological hotspot of India? Option है हमारे पास पश्चिमी घाट, पूर्वी घाट, पश्चिमी हिमालय या फिर पूर्वी हिमालय। तो जो आपके पश्चिमी घाट है उनको भारत का पारिस्थितिकी हॉटस्पॉट कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर आ जाएगा, वेस्टर्न घाट। नेक्स्ट है हमारे पास with which country India has the longest international boundary. Bharat का किस देश के साथ सबसे लंबा संबंध है अंतर्राष्ट्रीय सीमाओं के मामले में? ऑप्शंस है नेपाल, पाकिस्तान, चीन या फिर बांग्लादेश। तो सबसे लंबा जो अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर है वो बांग्लादेश के साथ भारत साझा करता है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास the speaker of Lok Sabha has to address his और her letter of resignation to. Lok Sabha अध्यक्ष को अपना त्यागपत्र किसे संबोधित करना होता है? ऑप्शन है भारत के प्रधानमंत्री को, भारत के राष्ट्रपति को, लोकसभा के उपाध्य-, लोकसभा के उपाध्यक्ष को या फिर संसदीय कार्य मंत्री को। तो जो आपका लोकसभा के उपाध्यक्ष को, जो आपका लोकसभा का अध्यक्ष है वो अपना त्यागपत्र संबोधित करेगा। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर आ जाएगा, deputy speaker of Lok Sabha. Option number C is the right answer. Next है हमारे पास which type of democracy do we follow in India. Bharat में हम किस प्रकार के लोकतंत्र का पालन करते हैं? ऑप्शन है प्रत्यक्ष, अप्रत्यक्षीय प्रतिनिधि या फिर अधिनायकत्व। तो प्रतिनिधि वाले को फॉलो करते हैं, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर आ जाएगा, रिप्रेजेंटेटिव। नेक्स्ट हमारे पास first Indian prime minister to visit Siachen has been, Siachen का दौरा करने वाले पहले भारतीय प्रधानमंत्री कौन थे? ऑप्शन है राजीव गांधी, इंद्र कुमार गुजराल, मनमोहन सिंह या फिर नरेंद्र मोदी। तो सियाचिन जहाँ पर भारत की आर्मी, आर्मी ही रहती है ज़्यादातर, जहाँ पे लोग नहीं रहते हैं इतने, तो वहाँ पर सबसे पहली बार दौरा करने वाले कौन थे? तो मनमोहन सिंह जी थे। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास what is the name of the currency of Bangladesh, Bangladesh की मुद्रा का क्या नाम है? ऑप्शन है टका, लेक, दिनार या फिर पीसो। तो बांग्लादेश की जो मुद्रा है वो है टका, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास which of the following folk dance is associated with Uttar Pradesh, निम्न में से कौन सा लोक नृत्य उत्तर प्रदेश से संबंधित है? ऑप्शन है विधि, थोरा, तमाशा या फिर राउफ। तो थोरा जो नृत्य है वो उत्तर प्रदेश के साथ संबंधित है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास एक बड़ा सा क्वेश्चन, ठीक है, इसमें आपको तीन स्टेटमेंट्स दी हुई हैं और आपको बताना है कौन कौन सी राइट है रॉन्ग है जो भी पूछा गया है। तो पढ़ लेते हैं इनको। निम्न में से कौन सी घटना चौरा चौरी कांड के बाद हुई थी? ऑप्शन है, ऑप्शन ही स्टेटमेंट है आपके पास पहली, गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन को वापस ले लिया था। सेकंड स्टेटमेंट है आपके पास, गांधी जी को गिरफ्तार करके जेल भेज दिया गया था। और थर्ड है स्वराज पार्टी की स्थापना हुई थी। तो देखो इसमें जो आपका पहले वाला है ये तो बिल्कुल गलत है, उस टाइम पे सविनय अवज्ञा आंदोलन नहीं चल रहा था तो गांधी जी उसको वापस कैसे लेंगे। तो सेकंड वाली ठीक है आपकी, गांधी जी को गिरफ्तार करके जेल भेज दिया गया था। और थर्ड वाली भी ठीक है, स्वराज पार्टी की स्थापना हुई थी। तो इसमें दो और तीन जो है आपके पास ठीक है और जो पहली वाली है वो है गलत, ठीक है। तो दो और तीन वाला कौन सा है? ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। Only two and three is correct, option number B is the right answer. Next question हमारे पास, which of the following state does not share a boundary with Myanmar, निम्न में से कौन सा राज्य म्यांमार के साथ अपनी सीमाएं साझी नहीं करता है? ऑप्शंस है अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, नागालैंड या फिर असम। तो असम अपनी सीमाएं साझी नहीं करता है म्यांमार के साथ, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास, the Jakham dam is located in state, in which state? Jakham dam जो है वो किस राज्य के अंदर है? ऑप्शन है मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान या फिर उत्तर प्रदेश। तो जो आपका जाखम डैम है वो राजस्थान में है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर आ जाएगा। अगला प्रश्न है हमारे पास, which of the following is not a fundamental duty of a citizen, निम्न में से कौन सा एक नागरिक का मौलिक कर्तव्य नहीं है? ऑप्शन है संविधान का सम्मान करना, राष्ट्रीय ध्वज का सम्मान करना, राष्ट्रीय गान का सम्मान करना या फिर सरकार का सम्मान करना। तो जो आपका रिस्पेक्ट फॉर अ गवर्नमेंट ये वाला हमारा मौलिक कर्तव्य नहीं है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास, the member of the Rajya Sabha elected by, तो ये वाला प्रश्न पहले भी आया था, तो इसका राइट आंसर आ जाएगा राज्यों की विधानसभा के निर्वाचित सदस्यों द्वारा जो है वो राज्यसभा के सदस्यों का चयन किया जाता है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर आ जाएगा।
अगला प्रश्न है हमारे पास, ये वाला क्वेश्चन भी मैंने देखा था, दो तीन क्वेश्चन पेपर्स में पूछा गया है, तो बड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको कर लेना है। क्वेश्चन है हमारे पास, 1024 किलोबाइट किसके बराबर होते हैं? तो वन एम बी के होते हैं। One M B is equal to one M B is equal to one zero two four K B. आपको याद रखना है, ये वाला क्वेश्चन बड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, दो तीन क्वेश्चन पेपर में पूछा गया था, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास, शहीदी दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन है तीस जनवरी, इकतीस जनवरी, अट्ठाईस जनवरी या फिर उनतीस जनवरी। तो देखो शहीदी दिवस जो है इसको सात बार मनाया जाता है एक वर्ष के अंदर, लेकिन मेनली जो पूछा जाता है वो आपसे पूछा जाता है तेईस और तीस जनवरी का, ठीक है। एक Mahatma Gandhi का जो शहीदी दिवस था और जो भगत सिंह जी का था, यहाँ पे Mahatma Gandhi वाला दिया हुआ है तीस जनवरी और तेईस वाला भी हो सकता है, तेईस जनवरी वाला भी हो सकता है, तो वो भगत सिंह जी का है, तो वो भी राइट आंसर होगा अगर ऑप्शन में होगा। इकट्ठे नहीं पूछे जाते हैं आपसे, या तो तेईस होगा या तीस होगा, तो दोनों में से आप किसी को भी टिक कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारे पास, which Indian academy is promoting dance drama and music. कौन सी भारतीय अकादमी नृत्य, नाटक और संगीत को बढ़ावा दे रही है? ऑप्शन है साहित्य अकादमी, ललित कला अकादमी, राष्ट्-, राष्ट्रीय रंगमंच अकादमी या फिर संगीत नाटक अकादमी। तो जो आपकी संगीत नाटक अकादमी है ये इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है हमारे पास, when was the quit India movement launched by Mahatma Gandhi. Mahatma Gandhi द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन जो है वो कब शुरू, शुरू किया गया था? ऑप्शन है हमारे पास उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी, उन्नीस सौ बयालीस, उन्नीस सौ उनतालीस या फिर उन्नीस सौ चालीस। तो ये उन्नीस सौ बयालीस को शुरू किया गया था, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास, which of the following lies on the river Nile. निम्न में से कौन सा नील नदी पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर आ जाएगा खार्तूम, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है हमारे पास, after the first war of independence the Mughal empire Bahadur Shah second was exiled to. स्वतंत्रता के पहले युद्ध के बाद मुगल सम्राट बहादुर शाह द्वितीय को निर्वा-, निर्वासित किया गया था। कहाँ पर किया गया था? तो वो रंगून में किया गया था, म्यांमार के अंदर। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास, who is considered the father of mathematics. गणित का जनक किसे माना जाता है? ऑप्शन है पाइथागोरस, तो यही वाला इसका राइट आंसर है, पाइथागोरस को माना जाता है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास, who was the first chief election commissioner of India. Bharat के पहले मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? तो ऑप्शन है हमारे पास Sukumar Sen, K V K Sundaram, S P, S P Sen Verma, doctor Nagendra Singh. तो जो आपके सुकुमार सेन थे वो थे आपके भारत के जो पहले मुख्य चुनाव आयोग के आयुक्त थे वो थे Sukumar Sen. Option number A इसका राइट आंसर आ जाएगा।
नेक्स्ट हमारे पास which of the following constitutional amendment state states that one third of the seats in each gram panchayat would be reserved for women. निम्न में से किस संवैधानिक संशोधन में कहा गया है कि प्रत्येक ग्राम पंचायत में जो आपकी एक तिहाई सीटें हैं वो महिलाओं के लिए आरक्षित होंगी? ऑप्शंस हैं हमारे पास, बताना है यहाँ पे कौन से संशोधन में कहा गया है, इक्यासी में, चौरासी में, इकहत्तर में या फिर तिहत्तर में। तो ये तिहत्तर में संशोधन के अंदर कहा गया था कि जो वन थर्ड सीट्स हैं वो महिलाओं के लिए रिजर्व रखी जाएंगी ग्राम पंचायत के इलेक्शंस के अंदर। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास in which year was Mangalyaan launched by ISRO. ISRO द्वारा मंगलयान किस वर्ष में छोड़ा गया था? ऑप्शंस है हमारे पास 2013, 2014, 2015 या फिर 2016। तो ये 2013 के अंदर लॉन्च किया गया था इसरो, इसरो के द्वारा मंगलयान को। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास who is the first citizen of India, Bharat का प्रथम नागरिक कौन होता है? तो ऑप्शन है हमारे पास प्रधानमंत्री, भारत के राष्ट्रपति, लोकसभा अध्यक्ष, भारत के मुख्य न्यायाधीश। तो देखो अगर सर्वोच्च नागरिक की बात करें और भारत के पहले नागरिक की बात करें तो वो राष्ट्रपति को उसके अंदर गिना जाता है। अगर किसी भी देश के, किसी भी देश का पता नहीं, बट अगर भारत के अंदर आप रहते हैं तो भारत का अगर सबसे पहला नागरिक किसी को काउंट किया जाता है तो वो राष्ट्रपति को किया जाता है, उनको प्रथम नागरिक के रूप में माना जाता है। तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया इसका राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है हमारे पास the smallest ocean in the world is, विश्व का सबसे छोटा महासागर कौन सा है? ऑप्शन है इंडियन, पैसिफिक, आर्कटिक या फिर अटलांटिक। तो आर्कटिक ओशन, ओशन जो है वो आपका विश्व का सबसे छोटा महासागर है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास Madhubani style is famous for which of the following activity. Madhubani शैली निम्न में से किस गतिविधि के लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन है हमारे पास मंदिरों के लिए, शास्त्रीय संगीत के लिए, भारतीय चित्रकला या फिर शास्त्रीय नृत्य। तो जो आपका मधुबनी है ये एक पेंटिंग है, तो भारत में एक चित्रकला के रूप में प्रसिद्ध है, तो भारतीय चित्रकला इसका राइट आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट हमारे पास famous classical dance Kathak has its roots in which state of India. प्रसिद्ध शास्त्रीय नृत्य कथक की जड़ें किस भारतीय राज्य में हैं? ऑप्शंस हैं केरल, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश या फिर मणिपुर। तो जो आपका कथक है ये आपका उत्तर प्रदेश के अंदर प्रसिद्ध है। कथक और कथकली में अंतर है, आपको ये भी याद रखना है। उत्तर प्रदेश का कथक है और कथकली आपको पता कर लेना है, ठीक है, काफ़ी बार पढ़ाया आपको। नेक्स्ट है हमारे पास which one of the following was associated with Bhoodan movement. निम्न में से कौन सा भूदान आंदोलन से जुड़ा हुआ व्यक्ति है? ऑप्शन है भगत सिंह, सुभाष चंद्र बोस, विनोबा भावे या फिर मंगल पांडे। तो विनोबा भावे जो है इनके द्वारा नेतृत्व भी किया गया था भूदान आंदोलन का, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर आ जाएगा। विनोबा भावे जो है वो जुड़े हुए थे भूदान आंदोलन से। Option number C is the right answer.
नेक्स्ट है हमारे पास during Indian freedom struggle in which year the famous non cooperation movement was started. भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के दौरान किस वर्ष प्रसिद्ध असहयोग आंदोलन शुरू हुआ था? ऑप्शन है 1918, 1921, 1925 या फिर 1930। तो जो आपका असहयोग आंदोलन है वो 1921 में शुरू हुआ था। तो देखो यहाँ पे 1920 भी हो सकता है, 21 भी हो सकता है, काफ़ी ज़्यादा कन्फ्यूज़न है, लेकिन मैंने इसको 20 नहीं किया है क्योंकि आपका जो क्वेश्चन पेपर में है 21 ही पूछा गया था और यही वाला इसका राइट आंसर भी बताया गया था। तो पता नहीं कैसे है बट यही वाला इसका राइट आंसर था, 1920 है वैसे, ठीक है। 1920 में जो आपका असहयोग आंदोलन है वो शुरू हुआ था, Mahatma Gandhi के द्वारा किया गया था शुरू इसको, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास municipal corporation is associated with which administrative setup. नगर निगम किस प्रशासनिक व्यवस्था से संबंधित है? तो ये वाला क्वेश्चन भी दो तीन क्वेश्चन पेपर में पूछा गया था, तो इसका आंसर आपको एक बार कंफर्म कर लेना है, लेकिन मुझे जो लगता है वो ये है शहरी क्षेत्र स्थानीय निकाय से संबंधित है। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर आ जाएगा, urban area and local bodies. तो इसका जो आपकी नगर निगम है इसका बेसिकली इसका शासन वहाँ पर होता है जहाँ पर आपकी एक मिलियन से ज़्यादा पॉपुलेशन होती है, वहाँ पर इसका नियंत्रण होता है, यानी कि दस लाख से ज़्यादा जहाँ पर लोग होते हैं वहाँ पर ये वाली व्यवस्था होती है, ठीक है। तो इसका जो राइट आंसर मुझे लगता है वो ये होगा शहरी क्षेत्र। बाकी आपको एक बार देख लेना, स्क्रीनशॉट रख लो इसका खींच के और चेक कर लेना एक बार। नेक्स्ट है हमारे पास who is the present governor of Madhya Pradesh. Madhya Pradesh के वर्तमान राज्यपाल कौन है? ऑप्शंस हैं हमारे पास doctor C V Anand Bose, professor Ganesh Lal, Shri Vishwabhushan Harichand या फिर मंगू भाई सी पटेल। तो मंगू भाई सी पटेल जो हैं वो मध्य प्रदेश के वर्तमान राज्यपाल हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर आ जाएगा। और यहाँ से आपको एक बात याद रखनी है, अगर आप कोई सा भी एग्जाम दे रहे हो तो अपने अपने राज्य का जो राज्यपाल है वो आपको पता होना चाहिए, ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास which one of the following river originate from Himalayas. निम्न में से कौन सी नदी हिमालय से निकलती है? ऑप्शंस हैं नर्मदा, यमुना, रावी या फिर कावेरी। तो यमुना नदी जो है वो हिमालय से निकलती है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास which one of the following state does not share its boundary with Assam. निम्न में से कौन सा राज्य आसाम के साथ अपनी सीमाएँ साझी नहीं करता है? ऑप्शंस है हमारे पास मिजोरम, नागालैंड, मणिपुर या फिर सिक्किम। तो जो आपका मणिपुर है वो आपका नहीं करता है असम के साथ अपनी सीमाओं को साझा, इसलिए ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास ball is to cricket and shuttlecock is to. गेंद क्रिकेट के लिए है, वैसे ही शटल कॉक किसके लिए है? ऑप्शन है फुटबॉल, बैडमिंटन, हॉकी या फिर कबड्डी। तो ये बैडमिंटन से संबंधित है, जो आपकी शटल जिसको बोला जाता है, चिड़ी भी बोलते हैं, ऐसी वाली होती है कुछ, ठीक है। तो सही नहीं बनी बट यही होती है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास in which state the recently Inaugurated new Zuari bridge across Zuari river exist. Zuari नदी पर हाल ही में उद्घाटन किया गया नया जुआरी पुल कहाँ पर मौजूद है, किस राज्य में है? ऑप्शंस है गोवा, उत्तराखंड, गुजरात या फिर मध्य प्रदेश। तो ये गोवा के अंदर है। ऑप्शन नंबर सी इसका सॉरी ए इसका राइट आंसर आ जाएगा। अगला प्रश्न है हमारे पास, जल जीवन मिशन की परिकल्पना डैश वर्ष तक घरेलू नल कनेक्शनों के माध्यम से ग्रामीण भारत में सुरक्षित और पर्याप्त पेयजल उपलब्ध कराने की है। तो ये जो आपकी एक योजना है हर घर नल वाली, तो ये कब तक पूरी हो जानी चाहिए, इसकी कब तक का लक्ष्य रखा गया है यानी कि इसका, तो ऑप्शन है हमारे पास 2022, 23, 24 या फिर 25। तो 2024 का लक्ष्य इसका रखा गया है कि तब तक ये जो आपकी योजना है तब तक कंप्लीट हो जानी चाहिए। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास डाक कर्मयोगी इज, डाक कर्मयोगी क्या है? तो ये आपका an e learning platform of department of post, option number B इसका राइट आंसर हो जाएगा। डाक विभाग का एक ई लर्निंग प्लेटफॉर्म है, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये वाला क्वेश्चन आपका डिपार्टमेंट में भी पूछा जा सकता है, लेकिन यहाँ पर आपका ये वाला क्वेश्चन जो है वो जीके में पूछा गया था, तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास Statue of Unity is located at, Statue of Unity किस राज्य में है? ऑप्शंस हैं तमिलनाडु, राजस्थान, महाराष्ट्र या फिर गुजरात। तो स्टैचू ऑफ यूनिटी गुजरात में है, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास who is the present chief of defence staff of Indian armed forces, C D S जिसको बोला जाता है, भारतीय सशस्त्र बलों के वर्तमान चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन है? ऑप्शन है हमारे पास जनरल मनोज पांडे, जनरल अनिल चौहान, बिपिन रावत या फिर हरि कुमार। तो जो आपके सी डी एस होते हैं, अभी तक भारत में दो ही सी डी एस हुए हैं, ठीक है। जो पहले थे वो थे आपके जनरल बिपिन, बिपिन रावत, लेकिन उनका जो हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ था उसके बाद उनकी डेथ हो गई थी। तो उसके बाद जो आपके सेकंड सी डी एस हैं भारत के, वो आपके जनरल अनिल चौहान है, जो कि वर्तमान में कार्यरत हैं। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर आ जाएगा, जनरल अनिल चौहान। नेक्स्ट है हमारे पास which country is not a part of the member of countries of G twenty, कौन सा देश जी ट्वेंटी के सदस्य देशों का हिस्सा नहीं है? ऑप्शंस है चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका, पाकिस्तान या फिर दक्षिण अफ्रीका। तो पाकिस्तान नहीं है। ये वाला क्वेश्चन भी आपने एक बार चेक कर लेना है, लेकिन मैंने जहाँ तक देखा है इसका आंसर पाकिस्तान ही होना चाहिए, लेकिन फिर भी आप चेक कर लेना एक बार, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास the Yarlung, the Yarlung Zangbo river is in India known as. तो ये वाला क्वेश्चन आपका तीन क्वेश्चन पेपर में पूछा गया था, पता नहीं क्यों ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, लेकिन इसका उत्तर ब्रह्मपुत्र नदी आएगा, तो आपको याद रख लेना है ये वाला क्वेश्चन और ध्यान से देख लेना है क्योंकि बार बार पूछा गया था ये।
नेक्स्ट है हमारे पास the Radcliffe line is a boundary between, Radcliffe रेखा किसके बीच की सीमा रेखा है? तो ये वाला क्वेश्चन इतनी बार कराया जा चुका है कि कोई भी इसका आंसर दे सकता है। भारत और पाकिस्तान के बीच की एक सीमा रेखा है रेडक्लिफ लाइन जिसको बोला जाता है, और मैकमोहन लाइन जो है वो भारत और चीन के बीच की सीमा रेखा है। मोस्टली ये दो ही पूछी जाती हैं, दोनों आपको ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट है हमारे पास right to life and personal liberty comes under which article, जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? ऑप्शंस है अनुच्छेद 19, 21, 23 या फिर 17। तो जो आपका जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता का अधिकार है वो आपका अनुच्छेद 21 के अंदर आता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, आर्टिकल 21। नेक्स्ट है हमारे पास how many articles are there in Indian constitution, भारतीय संविधान में कितने अनुच्छेद हैं? ऑप्शन है 380, 415, 470 या फिर 450। तो भारतीय संविधान के अंदर जो अनुच्छेद हैं उनकी संख्या 470 है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास national youth day is celebrated on the birth anniversary of which personality, राष्ट्रीय युवा दिवस किस व्यक्ति की जयंती के रूप में मनाया जाता है? ऑप्शन है भगत सिंह, स्वामी विवेकानंद, Mahatma Gandhi या फिर सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो जो आपके स्वामी विवेकानंद जी हैं उनकी जयंती के रूप में राष्ट्रीय युवा दिवस जो है उसको मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास national game of India is, Bharat का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? ऑप्शन है हॉकी, क्रिकेट, कुश्ती या फिर खो खो। तो भारत का राष्ट्रीय खेल जो है वो हॉकी है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास first president of Indian National Congress, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? ऑप्शन है हमारे पास जॉर्ज यूल, दादा भाई नौरोजी, उमेश चंद्र बनर्जी या फिर रमेश चंद्र दत्त। तो जो उमेश चंद्र बनर्जी हैं वो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष थे और इसकी स्थापना हुई थी ए ओ ह्यूम के द्वारा 1885 ईस्वी में। सारी बातें आपको याद रखनी है, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास who build Humayun tomb in Delhi, निम्न में से हुमायूं का मकबरा किसने बनवाया था? ऑप्शन है बाबर, अकबर, हाजी बेगम या फिर हुमायूं। तो जो बाबर की पत्नी थी हाजी बेगम, उनके द्वारा ये दिल्ली में जो हुमायूं का मकबरा है उसको बनवाया गया था। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर आ जाएगा। अगला प्रश्न है हमारे पास Gandhi salt satyagraha is also known as, Gandhi के नमक सत्याग्रह को और किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन है असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, चंपारण सत्याग्रह या फिर भारत छोड़ो आंदोलन। तो सविनय अवज्ञा आंदोलन सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट भी बोला जाता है, जो आपका नमक कानून के विरोध में आंदोलन किया गया था उसको दांडी मार्च को। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर आ जाएगा।
नेक्स्ट है हमारे पास Khetri mines is located at, Khetri Khan जो है वो कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन है बिहार, राजस्थान, असम या फिर झारखंड। तो ये वाली जो खान है वो आपकी राजस्थान के अंदर है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास seven sister do not include, सात बहनों में कौन शामिल नहीं है? त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम या फिर नागालैंड। तो सिक्किम इनमें नहीं आता है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और सात कौन कौन सी आपको याद रखना है, क्योंकि एक आधा प्रश्न यहाँ से ज़रूर पूछा जाता है एग्जाम में, और इनसे ही जुड़े हुए इस अगर आप जो आपके pa के एग्जाम हुए हैं उनमें लगभग छः से सात क्वेश्चन पेपर में ये वाला क्वेश्चन पूछा गया था इनसे संबंधित, तो ये वाला क्वेश्चन बड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनता है। तो सेवन सिस्टर आपको याद रखनी है कौन कौन सी हैं, किनको बोला जाता है। नेक्स्ट हमारे पास national anthem is written by, राष्ट्रीय गान किसके द्वारा लिखा गया है? ऑप्शन है रविंद्रनाथ टैगोर, अकबर, बंकिम चंद्र चटर्जी या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो आपका राष्ट्रीय गान है वो रविंद्रनाथ टैगोर जी के द्वारा लिखा गया है, राष्ट्रीय गीत बंकिम चंद्र चटर्जी जी के द्वारा लिखा गया है। तो दोनों ही आपको याद रखने हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर जो है वो Rabindranath Tagore, option number A right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास what is the tenure of the president of India, Bharat के राष्ट्रपति का कार्यकाल कितना होता है? ऑप्शन है पाँच वर्ष, चार वर्ष, सात वर्ष या फिर छः वर्ष। तो भारत का जो राष्ट्रपति होता है उसका कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास who was the first home minister of free India, स्वतंत्र भारत का प्रथम गृह मंत्री कौन था? ऑप्शन है सरदार पटेल, पंडित जवाहरलाल नेहरू, मौलाना आज़ाद या फिर नेताजी सुभाष चंद्र बोस। तो सरदार पटेल जो थे वो स्वतंत्र भारत के पहले गृह मंत्री बने थे, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास सूर्य मंदिर is located at, सूर्य मंदिर जो है वो कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन है हमारे पास सिकार, देहरादून, कोणार्क या फिर कोहिमा। तो उड़ीसा कोणार्क के अंदर है आपका जो सूर्य मंदिर है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास Gandhi ji was born at, Gandhi का जन्म कहाँ पर हुआ था? ऑप्शन है हमारे पास नौसारी, सूरत, पोरबंदर या फिर अहमदाबाद। तो गांधी जी का जन्म जो है वो पोरबंदर गुजरात के अंदर हुआ था। और ये वाले गांधी जी से जुड़े हुए सारे क्वेश्चन आपको एक बार ज़रूर देख लेने हैं एग्जाम में बैठने से पहले, क्योंकि very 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 important question है। लगभग हर एक क्वेश्चन पेपर में आपको ये वाला क्वेश्चन देखने को मिलेगा, चाहे वो आंदोलन से संबंधित हो, किसी आंदोलन की डेट पूछी गई हो, कब शुरू हुआ था, किसके विरोध में हुआ था, या फिर Mahatma Gandhi के पिता का नाम, माता का नाम, जन्म कब हुआ, मृत्यु कब हुई, ठीक है। तो ये वाले सारे क्वेश्चन आपको एक बार ज़रूर इन पे नज़र मार लेनी है। मैं वीडियो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा गांधी जी वाली, तो वो आप ज़रूर देख लें, उसमें आपके चालीस से पचास क्वेश्चन होंगे मे बी, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न है हमारे पास साल्ट मार्च रिलेटेड टू, नमक मार्च का संबंध किससे है? ऑप्शन है असहयोग आंदोलन, सविनय अवज्ञा आंदोलन, भारत छोड़ो आंदोलन या फिर इनमें से कोई नहीं। सिविल डिसोबीडिएंट मूवमेंट, ऊपर भी ये वाला क्वेश्चन आया था, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
और हाँ, एक बात और याद रखनी है आपने, जो आपके एथिक्स एंड बिहेवियर वाले क्वेश्चन हैं वो pa वाले क्वेश्चन पेपर से मैंने यहाँ पे नहीं इंक्लूड किए हैं, क्योंकि वो वा-, वो वाले क्वेश्चन जो है बार बार रिपीट होते हैं आपके, उसके लिए एक अलग से वीडियो बनाई गई है जो आप अगर, अगर नहीं देखी है आपने तो ज़रूर उसको देख लेना, क्योंकि एथिक और बिहेवियर वाला एक आधा क्वेश्चन ज़रूर आपसे पूछा जाता है, ठीक है। तो उसको भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, वो वाली वीडियो भी आप एक बार ज़रूर देख लेना। तो बहरहाल अगला प्रश्न है हमारे पास, महाराजा हरि सिंह बिलोंग टू, महाराजा हरि सिंह किससे संबंधित है? ऑप्शन है असम, जम्मू कश्मीर, गुजरात या फिर बिहार। तो हरि सिंह जो है वो उनका संबंध जो है वो जम्मू कश्मीर से है, तो ये वहाँ के आखिरी राजा थे जम्मू कश्मीर के। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास, the top of the Indian national flag contains which colour. भारतीय राष्ट्रीय ध्वज के शीर्ष पर कौन सा रंग होता है? ऑप्शन है हमारे पास केसर, हरा, सफ़ेद या फिर नीला। तो ये रहा आपका भारत का जो राष्ट्रीय ध्वज है, ठीक है। इसका जो सबसे ऊपर का रंग होता है वो होता है आपका केसरिया, उसके बाद आता है आपका सफ़ेद और लास्ट वाला होता है आपका हरा, ठीक है। बीच में अशोक चक्र, उसमें 24 तीलियाँ, तीन इधर को अनुपात में अगर देखेंगे तीन अनुपात दो की इसकी लंबाई और चौड़ाई होती है। तो ये बातें आपको याद रखनी है। इसी आपकी सीरीज़ के अंदर, इसी वीडियो के अंदर तीन, दो तीन आपके क्वेश्चन आपको ध्वज से जुड़े हुए मिल गए हैं, तो आपको ये तीनों चारों ध्यान में रखनी है, ठीक है। तो अगला प्रश्न है हमारे पास, Which country among the following is not a permanent member of UN Security Council? निम्न में से कौन सा देश संयुक्त, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य नहीं है? ऑप्शन है जर्मनी, रूस, चीन या फिर फ्रांस। तो आपके पांच देश हैं जो आपको याद रख लेने हैं जो स्थायी सदस्य हैं। उसके अलावा जो आपका जर्मनी है वो इसका स्थायी सदस्य नहीं है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर आ जाएगा। बाकी तीनों रशिया, चाइना, फ्रांस जो है वो इसके स्थायी सदस्य हैं। नेक्स्ट हमारे पास lungs are primary organ of, फेफड़े प्राथमिक अंग है किसके? पाचन, कब्ज, पसीना या फिर श्वसन। तो जो आपका श्वसन प्रक्रिया में फेफड़े अहम भूमिका निभाते हैं उसका प्राथमिक अंग है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर आ जाएगा। और ये देखो जीबी वाला, जीबी केबी वाला एक फिर से क्वेश्चन आ गया है, सेम ही क्वेश्चन है आपका। वन जीबी कितने केबी के बराबर होता है? मतलब जो आप मोबाइल में डाटा यूज़ करते हैं, एक जीबी डाटा जो होता है उसका जो छोटी स्केल पर अगर देखा जाए तो उसको केबी में डिफाइन किया जाता है, तो वो आपका होता है एक हज़ार चौबीस केबी, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ध्यान में रखना, बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट है हमारे पास highest peak in Satpura range is, Satpura श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? पंचमुखी, पंचमढ़ी, अनेगोंडी या फिर नीलगिरी। तो जो आपकी पंचमढ़ी है ये सबसे ऊंची चोटी है, इसकी ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर आ जाएगा।
अगला प्रश्न है हमारे पास, Ranthambore is which type of forest? Ranthambore किस प्रकार का वन है? ऑप्शन है सदाबहार वन, शीतोष्ण वन, पतझड़ या फिर घना जंगल। घना जंगल पता नहीं क्या वन है इसका, लेकिन आपका जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका पतझड़ वाला वन है। रणथंबोर राजस्थान के अंदर है, पतझड़ वाला वन है, मतलब कि पत्ते झड़ते हैं, जो वहाँ पे वन में वृक्ष होते हैं उनके पत्ते झड़ जाते हैं या ऐसा कुछ होता होगा, जो भी है आपको याद रखना है, पतझड़ वन है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर आ जाएगा। अगला प्रश्न है हमारे पास, who elect vice president of India? Bharat के उपराष्ट्रपति का चुनाव कौन करता है? ऑप्शंस है हमारे पास, केवल राज्यसभा के सदस्य, केवल लोकसभा के सदस्य, लोकसभा और राज्यसभा के सदस्य या फिर राज्य विधानसभा के सदस्य। तो member of Lok Sabha and Rajya Sabha, Lok Sabha और राज्यसभा के सदस्य मिलकर के उपराष्ट्रपति का चुनाव करते हैं और राष्ट्रपति का भी। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास, how many fundamental duties are listed in article 51 A? अनुच्छेद इक्यावन ए में कितने मौलिक कर्तव्य सूचीबद्ध हैं? ऑप्शन है 9, 10, 11 या फिर 12। तो 11 जो आपके मौलिक कर्तव्य हैं वो वहां पर सूचित किए गए हैं आर्टिकल 51 ए के अंदर। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास दां-, Dandi march start on, Dandi march कब शुरू हुआ था? ऑप्शन है 12 मार्च 1930, 12 अप्रैल 1930, 12 मई 1930 या फिर 12 जून 1930। तो दांडी मार्च जो है वो मार्च 12 1930 को स्टार्ट किया गया था। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास short selling of stock is, शेयरों की शॉर्ट सेलिंग क्या है? मतलब आपको नीचे ऑप्शन दिए गए हैं उनमें से बताना है आपको कौन सा राइट आंसर है। तो ऑप्शन है हमारे पास भारत में वैध है, भारत में अवैध है, भारत में आपराधिक अपराध है, इनमें से कोई भी नहीं। तो बेसिकली मैं आपको बताता हूँ शॉर्ट सेलिंग क्या है। अभी बहरहाल जब हम ये वीडियो बना रहे हैं तो अभी अभी एक इंसिडेंट हुआ था थोड़े दिन पहले, जहाँ पर हिडनबर्ग एक कंपनी है अमेरिका की, उसने रिपोर्ट की थी कि अडानी एक क-, जो अडानी की कंपनी है, भारत का व्यक्ति एक बिलीनियर, जिसकी कंपनी मतलब कि उसमें, अ, फेक तरीके से जो आपके शेयर प्राइस है उनको बढ़ाया गया है, ठीक है। तो अभी क्या है बेसिकली मैं आपको बताता हूँ, आपके पास अडानी कंपनी का कोई भी शेयर नहीं है, लेकिन आपको पता है कि इसके शेयर गिरने वाले हैं, तो आप शॉर्ट सेल कर सकते हैं इसको। अगर आप यहाँ से शॉर्ट सेल करते हैं, मतलब आपके पास नहीं है बट आप ऑप्शंस के अंदर जाके इसको सेल कर सकते हैं, अगर आपके समझ में आ रहा होगा तो। तो उसके बाद अगर आप इसको शॉर्ट सेल करते हैं यहाँ से, और अगर ये शेयर प्राइस जो है इसका नीचे गिर जाता है, then आपको प्रॉफिट होगा, और इतना ज़्यादा प्रॉफिट होगा कि मतलब पूछो मत। तो उसको बोलते हैं शॉर्ट सेलिंग। तो भारत के अंदर ये पूरी तरह से लीगल है, आप कर सकते हैं ऑप्शंस के अंदर किसी भी ब्रोकर के थ्रू कर सकते हैं आप इसको। तो ये भारत में वैध है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर आ जाएगा, लीगल इन इंडिया।
नेक्स्ट हमारे पास Ghoomar is a traditional dance form of which state. Ghoomar किस राज्य का पारंपरिक नृत्य है? ऑप्शन है राजस्थान, बिहार, पंजाब या फिर महाराष्ट्र। तो जो आपका घूमर है वो राजस्थान का है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास the forest of Sundarban is called. Sundarban के जंगलों को क्या कहा जाता है? ऑप्शन है स्क्रब जंगल, सदाबहार, पतझड़ी या फिर टुंडरा। तो जो आपके सुंदरवन के जंगल हैं वो सदाबहार रह, मतलब उस पर जो वहाँ के वृक्ष हैं वहाँ पे सदा पत्ते रहते हैं, सदाबहार बोला जाता है उनको, सदा हरे भरे रहते हैं वो वाले जंगल जो है। तो ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास red soil is normally found in India in which region. Bharat में लाल मिट्टी सामान्यतः किन क्षेत्रों में पाई जाती है? ऑप्शन है केवल पूर्वी क्षेत्र, केवल दक्षिणी क्षेत्र, दक्कन के पठार का पूर्वी और दक्षिणी भाग या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो आपका दक्कन का पठार का पूर्वी और दक्षिणी भाग है वहां पर भारत में लाल मिट्टी सर्वाधिक पाई जाती है। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर आ जाएगा। अगला प्रश्न है हमारे पास which is not an all India service. अखिल इनमें से कौन सी अखिल भारतीय सेवा नहीं है? ऑप्शन है हमारे पास भारतीय प्रशासन सेवा, भारतीय पुलिस सेवा, भारतीय विदेश सेवा या फिर भारतीय वन सेवा। तो भारतीय विदेश सेवा जो है आपकी इंडियन फॉरेन सर्विस जो है वो आपकी अखिल भारतीय सेवा नहीं है, ऑल इंडिया सर्विस नहीं है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट है हमारे पास the drafting of the constitution was completed on Bharat का जो संविधान का मसौदा तैयार किया गया था वो कब तैयार हुआ था बन करके? ऑप्शन है हमारे पास 26 जनवरी 1950, 26 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास, उनतीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास या फिर 30 नवंबर उन्नीस सौ उनचास। तो संविधान का जो मसौदा है वो बनकर तैयार हुआ था 26 नवंबर सन उन्नीस सौ उनचास के अंदर और इसको लागू किया गया था, भारत का संविधान जो है उसको लागू किया गया 26 जनवरी 1950। दोनों बातें आपको याद रखनी है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा 26 नवंबर सन उन्नीस सौ उनचास। नेक्स्ट है हमारे पास human development index was formulated by, मानव विकास सूचकांक किसके द्वारा तैयार किया गया था? ऑप्शंस है हमारे पास, पढ़ लेने आपको कौन से हैं, ठीक है, एक एक स्पेलिंग पढ़ना पड़ेगा इसमें। तो इसका राइट आंसर जो है ये यू एन डी पी है। तो ये पाकिस्तान की मे भी एक संस्था है शायद, मेरे को प्रॉपरली नहीं मालूम, लेकिन हाँ इसका option number C right answer होगा, ये मैं आपको बता देता हूँ, बाकी आप देख लेना, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास which one of the following park sanctuary is not in Rajasthan. निम्न में से कौन सा जो उद्यान है या अभ्यारण्य जिसको आप बोलते हैं वो राजस्थान में नहीं है, तो ये पूछा गया है आपसे। तो ऑप्शंस आपके पास दिए हुए हैं सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान, सरिस्का जो है आपका राजस्थान में ही है। सांभर वन्य जीव अभ्यारण्य ये भी आपका राजस्थान के अंदर है। राजाजी राष्ट्रीय उद्यान ये आपका राजस्थान में नहीं है, ये, अ, मेरे को एग्जैक्टली नहीं पता, लेकिन शायद उत्तराखंड या उत्तर प्रदेश में हो सकता है, मेरे को नहीं पता। बट जो आपका रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान है वो भी आपका राजस्थान में है, लेकिन जो आपका राइट आंसर इस क्वेश्चन का वो होगा Rajaji national park, option number C right answer हो जाएगा। ये वाला जो पार्क है वो राजस्थान के अंदर नहीं है।
नेक्स्ट है हमारे पास which of the following folk tribal dance is associated with Karnataka. निम्न में से कौन सा लोक आदिवासी नृत्य कर्नाटक से संबंधित है? ऑप्शन है यशगान, विधि, जात्रा या फिर झोरो। तो जो आपका यशगान है ये कर्नाटका से संबंधित है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, 1928 में मजदूरों और किसानों, मजदूरों, किसानों, युवाओं को एक साथ इकट्ठा करके ब्रिटिश राज के खिलाफ क्रांति को बढ़ावा देने में मदद करने के लिए नौजवान सभा संघ की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो ये वाला क्वेश्चन आपसे ऐसे भी पूछा जाता है, नौजवान सभा किसके द्वारा स्थापित की गई थी? तो ऑप्शन है हमारे पास चंद्रशेखर आज़ाद, सूर्य सेन, भगत सिंह या फिर वी डी सावरकर। तो भगत सिंह जी थे जिनके द्वारा नौजवान सभा जो है उसको आयोजित किया गया था और 1928 में। तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर आ जाएगा, भगत सिंह। नेक्स्ट है हमारे पास which one of the following state does not share its boundary with Assam. तो ये वाले क्वेश्चन आपको मैंने पहले भी बोल दिया, बड़े ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसका सिक्किम राइट आंसर आ जाएगा। आपको सेवन सिस्टर वाला ज़रूर ज़रूर देख के जाना है, क्योंकि 6 से 7 क्वेश्चन अभी आपने देखा होगा इसी वीडियो में कवर हो गए हैं। तो ये सारे वो वाले क्वेश्चन थे जो आपके पूछे गए थे 2023 के pa sa के एग्जाम के अंदर, आपको आते हैं सारे के सारे। दी वेल एंड गुड, आप तैयार हो जो आपका अभी एग्जाम होने वाला है उसके लिए। अगर नहीं आते हैं तो आपने अगर एक बार पढ़ लिए हैं तो इनको ध्यान में रखना है और गलत नहीं करना है। अभी तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।